नमस्कार, मैं हूं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। इंडियन प्रीमियर लीग 2021 को लेकर एक बड़ी खबर आज सामने आई है। IPL के इस चौदहवें सीजन पर कोरोना का पूर्ण रूप से ग्रहण लग चुका है। दरअसल देश भर में कोरोना महामारी के कारण बनी भयावह स्थिति को देखते हुए IPL 2021 को स्थगित कर दिया गया है। इस बात की जानकारी BCCI के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला ने दी है। इसके मुताबिक फिलहाल इस सत्र में IPL का कोई भी मैच अब नहीं खेला जाएगा। आपको बता दें कि एक के बाद एक IPL के खिलाड़ी कोरोना पॉजिटिव पाए जाने लगे, जिसके बाद IPL की गवर्निंग काउंसिल और BCCI ने आज सुबह एक आपात बैठक बुलाई थी और इस मीटिंग के बाद ही IPL को फौरन स्थगित करने का फैसला लिया गया। इसको लेकर BCCI ने अपना बयान दिया है कि वह लीग में शामिल खिलाड़ियों, सपोर्ट स्टाफ और दूसरे सदस्यों की सुरक्षा से कोई भी समझौता नहीं करना चाहता है। वहीं इस संबंध में BCCI के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला ने कहा है कि आगे किसी महीने में IPL का आयोजन हो सके, इसके लिए हम बाद में विचार करेंगे, मगर अभी की स्थिति यह है कि BCCI टूर्नामेंट का आयोजन नहीं कर रहा है। वहीं सितंबर महीने में इस आयोजन को लेकर उन्होंने कयास लगाने की बात कही है। वहीं IPL के आयोजकों ने भी औपचारिक तौर से बयान जारी कर कहा है कि उसके खिलाड़ियों और स्टाफ की सुरक्षा सबसे ऊपर है। उन्होंने ये भी बताया है कि BCCI खिलाड़ियों को सहयोगी स्टाफ और IPL के आयोजन में शामिल अन्य भागीदारी की सुरक्षा से समझौता नहीं करना चाहता है और यह फैसला सभी की सुरक्षा और स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर किया गया है। इसके साथ ही अब बोर्ड लीग में शामिल होने वाले हर खिलाड़ी और सपोर्ट स्टाफ को सुरक्षित उनके घर पहुंचाने के लिए पूरे इंतजाम करेगा। आपको बता दें कि IPL में इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड सहित कई अन्य देशों के खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं, जिन्हें भी उनके परिवार वालों के पास सुरक्षा के साथ अब पहुंचाया जाएगा। बता दें कि जैव सुरक्षित वातावरण यानी कि बायो बबल में कोविड 19 के कई मामले पाए गए थे। वहीं यह घोषणा सनराइजर्स हैदराबाद के विकेटकीपर बल्लेबाज Riddhiman Saha की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद की गई है। इससे पहले coach staff से जुड़े दो सदस्यों व Kolkata Knight Riders के गेंदबाजों Sandeep Warriors और Varun Chakraborty, Amit Mishra समेत आठ खिलाड़ी के परिणाम भी पॉजिटिव आए थे। वहीं संक्रमण के बढ़ने के कारण दो IPL मैचों को भी रोक दिया गया था। आपको बता दें कि IPL के बचे सभी मुकाबले चार शहरों अहमदाबाद, दिल्ली, बेंगलुरु और कोलकाता में होने वाले थे, मगर चारों शहर में कोरोना की स्थिति अभी बेहद खराब है। यहां बीते कुछ दिनों में कोरोना संक्रमण के रोज दस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आ रहे हैं। देश की राजधानी दिल्ली में ही एक दिन पहले कोरोना संक्रमण के बीस हजार से ज्यादा नए केस आए थे। दिल्ली में अभी चार मैच बाकी थे, वहीं अहमदाबाद में प्लेऑफ और फाइनल मुकाबले समेत सात मैच और बाकी थे। इसके अलावा बेंगलुरु में भी दस मुकाबले IPL के होने थे। यहाँ के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में तो अब तक कोई मैच नहीं हुआ था। वहीं कोलकाता के ईडन गार्डन्स में भी अब तक इस सीजन का कोई मैच नहीं खेला गया था। दरअसल BCCI द्वारा प्लान बी के तहत बचे मुकाबलों को मुंबई शिफ्ट करने की तैयारी चल रही थी। इसके लिए तमाम इंतजामात भी पूरे कर इस हफ्ते के आखिर से IPL को मुंबई में शिफ्ट करने की योजना थी।
ऐसा हो जाने पर अहमदाबाद में होने वाला फाइनल और प्लेऑफ के मुकाबले भी यहीं खेले जाते, लेकिन इससे पहले ही IPL को स्थगित करने का फैसला कर दिया गया है। अब देखना यह होगा कि स्थिति के सुधरने पर IPL का यह सीजन दोबारा शुरू कब किया जाएगा। इसी के साथ ही आज के इस वीडियो में इतना ही। आप तमाम खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।